Hello everyone, this is mentor Dushyant Bhola sir of English. As promised in the previous uh, lecture of mine that uh, इस चैप्टर के चैप्टर जो हमारा INDIGO chapter ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका था पिछले लेक्चर में, इसकी ओवरऑल 20 पॉइंट्स है जो हम 10 पढ़ चुके हैं, बाकी के 10 इस वीडियो में हमने कवर करने हैं बारीकी के साथ। तो तैयार है आप लोग? ठीक है भाई, मैं भी तैयार हूं एकदम, full of zeal and passion. चलिए आइए, गैदरिंग ऑफ पीजेंट्स, किसानों का इकट्ठा हो जाना क्या हुआ था देखते हैं। पीजेंट्स को ये मालूम हुआ, पता चला कि महात्मा गांधी जो चाहते थे उनकी हेल्प करना, was in trouble with the authorities. Mahatma Gandhi ji अब ब्रिटिश अथॉरिटीज के साथ कुछ मुसीबत में थे, ट्रबल में थे। ट्रबल क्या था सब क्लियर हो जाएगा अभी। हजारों पीजेंट इकट्ठे हो गए अराउंड द कोर्ट बिल्डिंग। क्यों? गांधी जी के सपोर्ट में। और इसी वजह से spontaneous great the spontaneous show of their courage, उनकी बहादुरी, उनकी बहादुरी की वजह से ब्रिटिश अथॉरिटीज पूरी तरह सदमे में आ गई थी, हिला के रख दिया था कि हजारों किसान एक साथ कहां से आ गए भाई। अब ये ब्रिटिश अथॉरिटीज पावरलेस हो गई, ऑब्वियस सी बात है। गांधी जी ने उस मोब को, मोब का मतलब मैं आपको बता देता हूं, उस मोब को कंट्रोल करने में हेल्प किया। देखिए दो चीजें होती है, एक तो होता है क्राउड। क्या होता है बेटा? क्राउड का मतलब क्या होता है? भीड़, पता है सबको पता है। बट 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 एक होती है मोब। बेटा मोब भी भीड़ होती है, लेकिन मोब उनकी भीड़ होती है जो प्रोटेस्ट करने में उतर आती है। लगते हैं नारे, लगते हैं नारे, जिंदाबाद मुर्दाबाद के जो नारे लगते हैं, या फिर कहीं बहुत भारी मात्रा में लोग इकट्ठे होके लड़ाई हो गई तो उनको क्या बोलते हैं? मॉब। क्या बोलते हैं? मॉब। कोर्ट में क्या हुआ? कोर्ट में गांधी जी प्लीडेड गिल्टी, इसका मतलब है वकालत, वकालत की उन्होंने, और गांधी जी ने पेनल्टी भी, जुर्माना भी उनसे डिमांड करी। ठीक है, गांधी जी ने स्टेटमेंट पढ़ी और क्या बोला? He was faced with conflict of duties, conflict of duties, सब कुछ उथल पुथल हो गया ड्यूटीज का, फेवर नहीं मिल पा रहा था।
But he respected the lawful authority, but अभी भी उनकी नजर में लॉ का बहुत बड़ा रोल था जिसकी वो इज्जत किया करते थे। और गांधी जी क्या कर, कर, करते थे कि मैं कभी भी लॉ ब्रेकर नहीं हूं, अगर आप हमारे जो सही है उसके फेवर में फैसला आप दे रहे हो, सही के फेवर में कह रहा हूं मैं, तो मैं बिल्कुल भी लॉ ब्रेकर नहीं हूं। बट वो he did not, he could not disregard the voice of his conscience. लेकिन मैं कंसियंस, देखिए एक नया वर्ड है आपके लिए, कंसियंस का मतलब आप लिख लीजिए, मैं बोल रहा हूं। कंसियंस का मतलब बेटा क्या होता है? अंतरात्मा, जो अंदर से आवाज आती है, अंतरात्मा। लेकिन मैं अपने अंदर की आवाज को डिसरिगार्ड नहीं कर सकता, उसकी इंसल्ट नहीं कर सकता। किस क्या काम करने में? ह्यूमैनिटेरियन, इंसानियत और कंट्री की सेवा। जो कंट्री के पक्ष में है वो मेरे पक्ष में है, वो एकदम ठीक है। जज ने क्या बोला? He would take several days to deliver the judgment, कि जजमेंट लाने में बहुत दिन लग जाएंगे, जो आज के टाइम में भी कचहरियों में होता है। लेकिन उन्होंने गांधी जी को ना जेल करी ना कुछ किया, ऐसे ही जाने दिया, इमेंसिपेट कर दिया, फ्री कर दिया। अब बात हुई गांधी जी और उनके जो मित्र बन चुके थे अब तक कुछ वकील दोस्तों में, क्या बात हुई? गांधी जी ने अपने वकील दोस्तों से क्या पूछा, क्या कहा कि बताओ तुम क्या करते अगर मुझको जेल हो जाती। तो सब एडवोकेट ने क्या कहा कि भाई आपको जेल हो जाती तो हो जाती, हम घर चले जाते। तो ये कोई रिप्लाई तो बना नहीं। एक व्यक्ति जो लोगों की मदद करने में इतना तत्पर है उसको ऐसा रिप्लाई तो बिल्कुल नहीं बनता। बोलो हाँ या ना। तो गांधी जी ने उनसे क्रॉस क्वेश्चन पूछ लिया क्या कि बताओ क्या होता उन बेचारे पुअर किसानों का। अब ये बात भाई लॉर्ड्स के जहन में लग गई, दिल में लग गई, उनको महसूस हुआ और उनको काफी शर्म आई कि मुझे, हम लोगों को ये गो होम वाला रिप्लाई नहीं देना चाहिए था। गांधी जी जो एक अजनबी थे, बहुत विलिंग थे, इच्छा थी उनकी क्या, to go to jail for their sake. देख रहे हो आप कितना, कितने महान व्यक्ति भाई, अजनबी के लिए जेल जाना, जाने के लिए भी वो तत्पर थे, तैयार थे कि बस इनका भला हो जाए चाहे मैं जेल चला जाऊं। लॉर्ड्स ने बताया, क्लेम किया क्या, to have been serving the peasants. उन्होंने ये भी बोला कि हम पीजेंट्स को सर्व करते आ रहे हैं। Going home would mean shameful betrayal, और हम उनकी मदद किए बिना अगर घर चले जाएंगे तो एक नया वर्ड देखो आ गया, बड़ा प्यारा वर्ड है, बेट्रेयल। क्या बोला मैंने? बिल्कुल ठीक है, बेट्रेयल।
इसका मतलब लिख लो आप, मैं बोल रहा हूं चीट, या फिर लिख लो आप धोखा। किसी ने आपको धोखा अगर दिया, मैं वो वाली बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, धोखा दिया तो आप क्या बोल दोगे, ही या फिर she betrayed me, betrayed me, ठीक है। बढ़ते आगे, वकीलों ने गांधी जी को क्या बोला, that they would to follow him into the jail. अब उनकी आंखें खुल गई थी वकीलों की कि अगर आप जेल जाते तो हम भी आपको जेल तक कंपनी के साथ चलते। गांधी जी ये बात बहुत अच्छी लगी उनको, तो उन्होंने डिक्लेयर क्या किया, the battle of Champaran was won. Champaran की जो बैटल चल रही थी, युद्ध चल रहा था, वो जीता जा चुका है। क्या हुआ ऐसा, जरा ये भी जान लेते हैं। देखिए ऑब्वियस सी बात है, झूठ की हमेशा हार होती है, सच्चाई की हमेशा जीत होती है। अब गांधी जी भाई बहुत समझदार व्यक्ति थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने डिवाइड कर दिया ग्रुप को टू पेयर्स में, टू पार्ट्स में, और क्या किया, and put down the order in which each pair would code arrest. कौन सा पेयर कोड अरेस्ट करेगा। लेकिन अभी भी कहानी खत्म नहीं हुई। जो लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट गवर्नर थे प्रोविंस के, वहां के, डिसाइड किया to drop the case against Gandhi ji, कि केस अब गांधी जी के नाम पे ही डाल दिया जाए। बट अगेन सच सच होता है मेरे दोस्त, this was the victory of civil discipline. ये जीत थी जो सिविल में डिसओबीडियंस चल रहा था, इज्जत नहीं दी जा रही थी सच को, न्याय को। इंक्वायरी, क्या इंक्वायरी भाई, देखो जरा। अब गांधी जी ने क्या किया, वकीलों के साथ मिलके उन्होंने एक इंक्वायरी सेशन कंडक्ट किया इनटू द कंप्लेंट्स, जो किसानों के ग्रजेस थे, परेशानियां थी, कंप्लेंट थी, उसके रिगार्डिंग। तकरीबन दस हजार पीजेंट वर डिपोज्ड, उन्हें डिपोज किया गया, दबाया गया। डॉक्यूमेंट्स कलेक्शन हुई। गांधी जी को अगेन समन आया कोर्ट में पेश होने का। समन किसने भेजा था बेटा, इनका नाम क्या था, सर एडवर्ड गेट। ये कौन थे, अगेन वही जिनका चर्चा मैंने अभी ऊपर भी किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट का नाम, गवर्नर का नाम क्या था, Edward Gait. Again he belong to the British Empire. कोई प्रॉब्लम नहीं है। गांधी जी लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिलने गए चार बार। एक ऑफिशियल कमीशन की इंक्वायरी बैठी गई, अपॉइंट करी गई।
डेडलॉक ब्रोकन, जो सालों से चलता अत्याचार आ रहा था अब वो टूट चुका था। जीत अब न्याय की होने वाली है और चैप्टर भी ऑलमोस्ट आपका खत्म होने वाला है, तो स्टे ट्यून्ड बेटा। गांधी जी शुरुआत में चंपारण में ही रहे सात महीने तक, आगे के पार्ट बड़े हसीन हैं, और फिर वो वापस आ गए फॉर सेवरल शॉर्टर विजिट्स, कभी यहां तो कभी वहां। ऑफिशियल इंक्वायरी असेंबल हुई, इकट्ठी हुई। असेंबल्ड एविडेंस का मतलब सबूत, एविडेंस का मतलब क्या है बेटा? सबूत इकट्ठे करे गए। किसके खिलाफ? बिग प्लांटर्स जो ब्रिटिश के थे, लैंडलॉर्ड जो थे उनके खिलाफ, जो पीजेंट्स पे, गरीब पीजेंट्स पे अत्याचार कर रहे थे। उन्होंने अग्री किया, they agreed in principle to make refunds to the peasants. Inquiry के बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, आपका, आपके किसानों का जितना भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई के लिए हम तैयार हैं। गांधी जी ने कहा तैयार हो तो बेटा एक काम करो, तुम पचास परसेंट इनको कॉम्पनसेट कर दो, भरपाई कर दो। लेकिन जो रिप्रेजेंटेटिव था कहा का, प्लांटर्स का, उन्होंने ऑफर क्या किया, हम आपको रिफंड तो कर देंगे, पचास नहीं कर पाएंगे, पच्चीस जरूर कर देंगे। बोलो हाँ या ना? तो अगर पूछा गया कि बताओ कॉम्पनसेशन लास्ट में कितने परसेंट पे अग्री हुई थी, आप क्या बोल दोगे? वन फोर्थ या फिर ट्वेंटी परसेंट। गांधी जी अग्री हो गए भाई। डेडलॉक का ब्रोकन हो गया था, ही हैड अ मॉरल विक्ट्री। अब अंत में आके किसानों को न्याय मिला, गांधी जी को न्याय मिला, जीत की, सच की जीत हुई और झूठ की हार हुई। लॉस ऑफ लैंडलॉर्ड्स प्रेस्टीज, इनकी जो भी इज्जत थी वो जा चुकी थी, गुडविल पूरी की पूरी मर चुकी थी। गांधी जी ने एक्सप्लेन क्या किया कि अमाउंट जो मनी का था वो इंपॉर्टेंट नहीं था। By agreeing to refund the peasants money, landlord ने जब अग्री किया कि हम पीजेंट्स का पैसा रिटर्न कर देंगे, रिफंड कर देंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि गलती उन्हीं की थी, उन्होंने गलती भी मान ली, और गलती मानने का मतलब यह था उनकी सारी की सारी प्रेस्टीज, गुडविल अब गायब हो चुकी। अब वो बिल्कुल भी ड्रेडेड नहीं थे, डरे हुए नहीं थे किसान। पीजेंट्स को पता लगा कि उनके राइट्स थे क्या, there were people to defend their rights. Rights तो हमें मिले थे, लेकिन हमारे राइट्स को ना और लोग उसका नाजायज फायदा उठा रहे थे। पीजेंट्स बेचारे इलिटरेट थे, पढ़े लिखे थे नहीं, उनको अपनी ह्यूमन राइट्स का पता ही नहीं था, इसीलिए वो कुछ स्टेप ले नहीं पाए।
अब कुछ ही सालों में ब्रिटिश प्लांट, प्लांटर्स वहां से एबंडेंट हो गए, वहां से चले गए। These now went back to the peasants. अब जो स्टेट थी, जो प्रॉपर्टीज थी, जो खेत थे, वो दोबारा पीजेंट के पास आ गए। INDIGO शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर्ड, क्योंकि जर्मन ने सिंथेटिक INDIGO डेवलप कर लिया। अब देखिए कितना अच्छा पॉइंट है ये, स्प्रेड ऑफ एजुकेशन। एजुकेशन बेटा, एजुकेशन के अलावा लाइफ अधूरी है, कुछ नहीं रखा है। देखिए क्या हुआ, अभी भी गांधी जी के जो रेजोल्यूशन थे यहां पर खत्म नहीं हुए। देखिए क्या हुआ था, गांधी जी कुछ चाहते थे ऐसा करना कि to to remove the culture and social backwardness. Culture का भला, डेवलपमेंट, सोशल सोसाइटी का भला सिर्फ एक ही चीज करती है, एजुकेशन। ठीक है, जरा बताओ सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट कहां पर है? साउथ में, केरल में। एम आई राइट और रॉन्ग? ठीक, चलिए बढ़ते आगे। अब गांधी जी ने अपील किया कि भाई फॉर टीचर्स, वो आपने सुना भी होगा, गुरु गोविंद दो खड़े का के लागो पाए, सुना होगा आपने। तो मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा बेटा, देखो मेरी बात समझना आप, मेरे भी अगर टीचर ना होते तो मैं भी इलिटरेट होता और आज के टाइम में मैं आपको ज्ञान ना दे रहा होता। अग्री और नोट बेटा? तो अग्री करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि कितनी इंपॉर्टेंस रखती है एजुकेशन हर किसी की लाइफ में, हर किसी की लाइफ में। ठीक है, तो टीचर का बहुत बड़ा योगदान है। और कुछ इसी प्रकार गांधी जी ने सोचा कि कुछ टीचर्स को अपील किया जाए, इकट्ठा किया जाए। ये बात जानते ही दो यंग डिसिपल जो गांधी जी को फॉलो करते थे, जिनका नाम बेटा क्या था, मैं मार्क कर रहा हूं, महादेव देसाई, नरहारी पारिख, ये दोनों के दोनों अध्यापक थे, टीचर थे। और इन दोनों की वाइफ्स ने भी, धर्मपत्नियों ने भी वॉलंटियर किया, मतलब कि बिना किसी स्वार्थ के काम करना। ठीक है, Several more came from Bombay, कुछ बॉम्बे से आए, Poona and other distant parts, सबने इकट्ठा होके इस भले काम में कंट्रीब्यूट किया। देवदास, मैं शाहरुख खान की बात नहीं कर रहा हूं, देवदास जो बेटा गांधी जी के यंगेस्ट सन थे, छोटे सन जो उनके बेटे थे, वो भी आए आश्रम से। And so did Mrs Gandhi, Gandhi ji की धर्मपत्नी भी वॉलंटियर करने के लिए आई। सबके सब इस भले काम को अंजाम देने में जुट गए। प्राइमरी स्कूल खोल दिए गए छोटे बच्चों के लिए छह गांव में। वाह। कस्तूरबा देवी टॉट द आश्रम, आश्रम को उन्होंने क्या बताया? Personal cleanliness and community sanitation, कि अपने आप को आप साफ कैसे रख सकते हो और कम्युनिटी को सैनिटाइज, सैनिटेशन कैसे कर सकते हो, साफ सफाई। आपने सुना भी होगा वो स्वच्छ भारत अभियान।
इंप्रूवमेंट्स ऑफ हेल्थ कंडीशन, वो कहते हैं ना बेटा हेल्थ इज वेल्थ, सुना है आपने वाली बात? अगर आपकी हेल्थ नहीं है तो पैसा कैसे कमाओगे? पैसा तो अभी आपको कमाना नहीं है, आपको अभी अपनी हेल्थ को बहुत अच्छे से मेंटेन रख के पढ़ाई करनी है। लेकिन अगर मैं वहां की उस समय की बात करूं चंपारण की, तो हेल्थ कंडीशन काफी मिजरेबल थी, काफी दुख देने वाली थी। गांधी जी ने फिर अगेन एक डॉक्टर अरेंज किए, उन डॉक्टर ने छह महीनों तक लगातार अपनी सर्विस दिया। तीन मेडिसिन बनाई गई, तीन मेडिसिन जो लोग बीमार थे उनके लिए castor oil, quinine and sulphur ointment बनाया गया, उनको दिया गया। और गांधी जी ने नोटिस किया, एक चीज और नोटिस की, filthy state of women's clothes. Women के पास पहनने को ढंग से कपड़े नहीं थे, एक आध जोड़ा रहा होगा जो कि वो भी बहुत पुराना और कह सकते हो कि फटा भी हुआ था। एक विमेन कस्तूरबा मैम को उन्होंने बोला कि दैट मेरे पास तो सिर्फ एक ही साड़ी है, देख रहे हो आप कितनी गरीबी। बट उनका लॉन्ग स्टे जब चंपारण में था, Gandhi ji kept a long distance watch on the ashram. आश्रम पे उनकी पूरी निगाह थी कि क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है, और वो टाइम बाय टाइम इंटरवल्स में रेगुलर इंस्ट्रक्शंस भी मेल करते रहे, लिख के देते रहे कि इस काम को ऐसे करिए, इस काम को ऐसे करिए। अब बाजी पलट गई, लाइफ सुधर गई। चंपारण का एपिसोड बहुत टर्निंग पॉइंट था गांधी जी की लाइफ में। It did not begin as an act of defiance, instead it grew out of an attempt to lessen the suffering. ये ऐसा एक प्रयास था कम कर देना सफरिंग, मुसीबतों को, परेशानियों को लेसन, लेस कर देना पुअर पीजेंट्स की। गांधी जी की जो पॉलिटिक्स थी वो closely connected with the practical day to day problem. उनकी क्या थी राजनीति कि जो दिनचर्या की छोटी मोटी दिक्कतें हैं मैं उनको वैनिश करता रहूं, रिमूव करता रहूं, रिड्यूस करता रहूं, जिसमें लाखों करोड़ों लोग शामिल हैं। उन्होंने ट्राई किया to mould a new free Indian who could stand on his feet and thus make India free. कि मैं कुछ ऐसे व्यक्ति बना दूं इंडिया के जो हर व्यक्ति के पास लड़ने का जज्बा हो और हर व्यक्ति आने वाले टाइम में इंडिया को एकदम किसी भी रूलर से फ्री कर दे। This was all about the summary part. अंत में आके जीत सच की हुई, ठीक है, झूठ बोलना आवश्यक नहीं है। मेरा मानना यह है कि झूठ वो बोलो, झूठ बोलो, मैं मना नहीं कर रहा, झूठ वो बोलो जिससे दूसरे का नुकसान ना हो, दूसरे का नुकसान ना हो। और अगेन कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी के लिए आप अच्छा करते रहिए, वो आपको इसी लाइफ में कुछ ही समय में रिटर्न जरूर आपको मिलेगा। फिलहाल आपको अच्छा क्या करना है, आपको अच्छा ये करना है कि आपको इन वीडियोस को बहुत बारीकी से समझना है, जानना है। कुछ जो न्यू वर्ड्स है अब मैं जो लिखवाता हूं वो आपको नोट डाउन करना है। और again as I always say बेटा समरी क्लियर है तो क्वेश्चन आंसर में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये मैं आपको स्टैम्प पेपर में लिख के दे सकता हूं। क्लियर है? चलिए बेटा नए दिन में नए लेक्चर के साथ सेम चैप्टर के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, हम लिखेंगे उनको हम। फिलहाल के लिए मैं चलता हूं, signing off, thank you everyone, bye bye.